हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Carewell Pharma में। तो हम देख रहे थे अपनी Pharmaceutical Engineering की यूनिट फिफ्थ और ये हमारा लास्ट लेक्चर है। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं अपने ferrous and non ferrous metal के बारे में, फिर inorganic and organic non metal के बारे में और basics of material handling system. तो हम जो अपनी ये यूनिट है इसमें हम मटेरियल के बारे में पढ़ रहे थे, मतलब वो मटेरियल जो हमारे इक्विपमेंट को बनाने में हेल्प करते हैं। अब इक्विपमेंट किसके लिए कि जितने हमने अब तक चैप्टर पढ़े, कोई भी हमने प्रोसेस पढ़ी, जैसे ड्राइंग हो गई, एवापोरेशन हो गई, तो जितनी ये सारी प्रोसेस थी इसके एंड में हम कुछ इक्विपमेंट के बारे में पढ़ते थे जो इन प्रोसेस को कंप्लीट करने में हेल्प करती थी। जैसे एग्जांपल है हमारा ड्राइंग है, तो ड्राइंग में हम ड्रायर के बारे में पढ़ते थे और ड्रायर हमारा किसी से तो बना होगा ना, तो ये इक्विपमेंट है, इन इक्विपमेंट को बनाने के लिए हम जो मटेरियल का यूज़ करते हैं वो मटेरियल के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ रहे थे। अब इसमें हम ये देखेंगे कि वो मटेरियल हमारा कौन सा होगा, कैसा होगा, ferrous है कि non ferrous है, inorganic है कि ऑर्गेनिक है, और ये हमारे जो ये हमारे मटेरियल बनाने वाले हैं ये किस किस में कैसे कैसे यूज किए जाते हैं, इन सबको हम इस चैप्टर में आज पढ़ने वाले हैं आज की वीडियो के टॉपिक में। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो को पूरा देखते रहिए एंड तक। आज हमारा पूरा Pharmaceutical Engineering complete हो जाएगा और आज से मतलब पूरा कंप्लीट होने के बाद अगर आपको फिर भी कोई भी डाउट हो या कुछ भी आपको क्वायरीज हो तो आप कमेंट करके हमको पूछ सकते हैं। आपको या फिर आपको कोई नोट्स चाहिए हो, वीडियोस देखनी हो तो चैनल डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे या चैनल के अंदर जाइए, वहाँ प्लेलिस्ट है, वहाँ पे आपको सब्जेक्ट में सारा कुछ मिल जाएगा। उसके बाद वेबसाइट पर विजिट कीजिए, वहाँ आपको सारे नोट्स वगैरह मिल जाएंगे, तो एक बार जरूर विजिट करें carewell pharma dot in. चलिए इसको समझ लेते हैं हम जल्दी से क्या होता है, कैसे होता है। तो ये जितने ये मैटर हैं हमारे ferrous, non ferrous, inorganic and organic, तो इनको हम एक क्लासिफिकेशन के रूप में देख लेते हैं जिससे ये हमको इजी लगने लगेगा। क्लासिफिकेशन क्या है, जो हमारे मटेरियल हैं जो हमारे प्लांट कंस्ट्रक्शन में यूज होते हैं। तो पहला हमारा क्या है मेटल, फिर हमारे आते हैं नॉन मेटल में। अब मेटल में भी हमारे फर्दर दो आते हैं, मेटल में हमारे दो आते हैं ferrous and non ferrous, फिर हमारे नॉन मेटल के अंदर हमारे आते हैं ऑर्गेनिक एंड inorganic. और एक्चुअल में देखा जाए तो ये हमारे इसके एग्जांपल हैं कि ferrous metals में हम यूज करते हैं मटेरियल अपने कास्ट आयरन, फिर स्टेनलेस स्टील को, फिर कार्बन स्टील को, और non ferrous में हम यूज करते हैं एल्यूमिनियम और लेड का, ऑर्गेनिक में यूज करते हैं रबर प्लास्टिक, और inorganic में यूज करते हैं हम ग्लास का और ग्लास एंड स्टील। तो इन सब के बारे में हम थोड़ी थोड़ी बातें समझने वाले हैं। और एक्चुअल में देखा था तो जी हमारा क्वेश्चन जो है बेसिकली फाइव मार्क्स में पूछ लिया जाता है, अगर आता है तो, वैसे इसके चांस थोड़े से कम होते हैं। फिर हमारा ये है जो बेसिक ऑफ मटेरियल, ये भी हमारा ऐसे ही पूछा जा सकता है, साथ में आ जाते हैं तब आपको फिर इनको बहुत ही कम कम डिफाइन करना होता है। ठीक है फ्रेंड, तो हम इसके बारे में कुछ कुछ बातें समझ लेते हैं, क्या होता है कैसे होता है। तो पहला हम यहाँ से समझते हैं मेटल के अंदर हमारा ferrous है, फिर non ferrous है। तो पहले हम ferrous के बारे में समझते हैं, फिर non ferrous के बारे में समझेंगे। तो ferrous मेटल हमारे होते क्या है, जनरली देखा जाए ferrous हमारा होता है एफ ई, मतलब आयरन।
तो ये हमारा आयरन से रिलेटेड होता है। तो यहाँ पे हम उन जो, जो यहाँ पे जो हम इक्विपमेंट के लिए जो मटेरियल यूज करते हैं वो हमारा जनरली आयरन से मिक्स होकर बना होता है। उसके बाद बात की जाए तो ये हमारे मैकेनिकल स्ट्रांग होते हैं, मतलब ये सबसे ज़्यादा मजबूत होते हैं और ईजिली अवेलेबल भी हो जाते हैं। इसलिए अगर आपने कभी गौर किया हो अपने चारों ओर अपने एनवायरनमेंट में, तो सबसे ज़्यादा जो हमारे कुछ भी बना होता है इक्विपमेंट या डिवाइस कुछ भी हो, तो वो हमारी सबसे ज़्यादा लोहे की बनी होती है। अगर आपने कभी गौर किया हो, खंबे हो गए, लट्ठे हो गए, कुछ भी रिक्शे हो गए, कुछ भी आप देखेंगे तो वो बेसिकली लोहे का सबसे ज़्यादा बना होता है। क्यों बना होता है? इस वजह से कि वो हमारा क्या होता है, मैकेनिकल स्ट्रांग होता है। ये हमारी स्ट्रांग चीज़ है कि मैकेनिकल स्ट्रांग होता है और लोगों को मजबूत चीज़ चाहिए होती है जब कोई वो बड़ी बड़ी चीज़ें बनाते हैं तो। अब उसकी डिमांड ज़्यादा है, इसलिए उसमें क्या किया, इजीली अवेलेबल भी वो हो जाता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकल देखा जाए तो ज़्यादा महंगा भी नहीं होता, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होता है हमारा आयरन। अब इसमें कौन कौन सी हमारी चीज़ें आती हैं, कास्ट आयरन आता है। फिर कास्ट आयरन देख लेते हैं तो ये हमारा एक अलॉय होता है, मतलब मिक्सर होता है आयरन का और कार्बन कंटेंट का। तो कार्बन कंटेंट हमारा दो परसेंट से ज़्यादा यूज़ किया जाता है, बाकी हमारा आयरन होता है। अब क्या होता है, ये हमारा चीप होता है, मतलब ज़्यादा महंगा नहीं होता है और ईजिली अवेलेबल भी होता है, इसलिए ये हमारा सबसे ज़्यादा डिमांड में यूज़ किया जाता है, ग्रेटर इन डिमांड। फिर हमारा आता है कि it has low thermal conductivity. अब लो थर्मल कंडक्टिविटी यहाँ के का मतलब है कि हमारा जो ये यूज है, जैसे हमारा समझिए ये कास्ट आयरन है, तो इसमें जो हम हीट प्रोवाइड करेंगे, इस हीट की ये थर्मल कंडक्टिविटी होती है, हीट को मतलब एब्जॉर्ब करने वाला, इसमें इतनी ज़्यादा नहीं होती है और ये हमारा हीट से खराब नहीं होता, इसलिए हमारा यहाँ पे ज़्यादा हीट का यूज़ किया जाता है। उस जगह हम प्लास्टिक रबड़ का यूज़ ना करते हुए हम वहाँ पे कास्ट आयरन का यूज़ करते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो एक एग्जांपल मैं कास्ट आयरन का आपको बता दूं, हमारा होता है एवापोरेटर पेन। तो आपने एवापोरेटर पेन हमने एवापोरेशन में पढ़ा, एवापोरेशन चैप्टर में पढ़ा था, वो हमारा कुछ इस तरह होता है, आपने देखा था। और यहाँ पे क्या होता है, ये एवापोरेटर पेन होता है, ये ऐसे लगे होता है, यहाँ पे हमारी जो जैकेट बनी होती है ये हमारी इसी की बनी होती है कास्ट आयरन की, अगर आपको याद हो तो। तो जिससे यहाँ पे जब हम इसको हीट अप्लाई करते हैं तो ये हमारी जो जैकेट है ये हमारी क्या होती है, खराब नहीं होती है और ये हीट को पास कर देती है इधर। तो इसीलिए यहाँ पे हम कास्ट आयरन वो जैकेट का यूज़ करते थे और इसी अंदर जैकेट के अंदर हम हीट को अप्लाई करते थे। ये हमारा सिंपल एग्जांपल है कास्ट आयरन का। फिर हम समझ लेते हैं दूसरा हमारा होता है स्टेनलेस स्टील। ये हमारा एक अलॉय होता है। अलॉय आपने पहले भी जाना था कि एक या दो या दो से अधिक हमारे जो मेटल्स होते हैं उनका मिक्सचर होता है जिसको हम अलॉय बोलते हैं। यहाँ किस किस का मिक्सचर से बना होता है स्टेनलेस स्टील? क्रोमियम होता है हमारा, निकल होता है, परसेंटेज आप देख ही रहे हैं बारह से तीस परसेंट, जीरो से दो परसेंट। फिर कार्बन का कंटेंट थोड़ा सा इसमें कम होता है। कोलम्बलेन, कॉपर, मोलिब्डेनम, सेलेनियम, टेंटालम, टाइटेनियम, इतनी सारी चीज़ों का ये एक तरह से मिक्सचर होता है तब ये बनता है।
यूज़ क्या होते हैं? तो स्टेनलेस स्टील का तो आपने देखा होगा, हर घर में देखो स्टेनलेस स्टील की बाल्टियां होती हैं, जग, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका ये यूज़ होते होते बनता है। इंडस्ट्री वगैरह में क्या यूज़ होता है? तो ये हमारा हीट रेजिस्टेंस होता है, मतलब हीट से ये खराब नहीं होगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होता है, ये कोरोजन रेजिस्टेंस होता है। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो हम कोई भी जब इक्विपमेंट बनाते हैं उसके लिए हम चेक करते हैं कि वो हमारा कोरोजन रेजिस्टेंस होना चाहिए। अगर उस पर जंग वगैरह लग जाएगी तो वो हमारा कंपाउंड जल्दी खराब हो जाता है। उसके बाद ईजिली फैब्रिकेटेड, फैब्रिकेटेड का मतलब आपको पता है कि कभी हम कोई मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो उस कंडीशन में क्या होता है, हमको वो इक्विपमेंट जो है उसको हिलाना पड़ता है, कभी उसको बेंड करना पड़ता है, कभी कुछ करना पड़ता है। तो स्टील हमारी ज़्यादा हार्ड नहीं होती है। इसका मतलब है कि हम उसको कभी चाहें तो उसको इजीली बेंड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमारा एक स्टील का पूरा पेपर है तो हम इसको ऐसे बेंड कर सकते हैं अगर कभी हमें जरूरत पड़ी तो। लेकिन जो आयरन वगैरह होते हैं कास्ट ये थोड़े से सख्त होते हैं, ज़्यादा हार्ड होते हैं, तो अगर हम इनको ऐसा मोड़ नहीं सकते, अगर इनको बेंड करेंगे तो टूटने का डर रहता है। उसके बाद इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ भी मतलब हाई होती है, स्ट्रॉन्ग भी होता है, मजबूत भी होता है। और इसके कुछ टाइप्स भी होते हैं, मार्टेंसिटिक टाइप होता है, टाइप चार सौ दस, ये सब एग्जाम्पल हमारे हैं। फिर स्टेनलेस स्टील हो गया। अब हम तीसरा अपना समझते हैं कार्बन स्टील। तो ये हम देख रहे थे फ्रेंड्स ferrous मेटल के अंदर, यानी कि आप ये कंफ्यूज मत होना, फेर मेटल के अंदर जो ferrous था हम इसी पर हैं अभी। तो ये हमारे हैं कार्बन स्टील, ये भी हमारा एक तरह से आर्बन आयरन अलॉय होता है और इसमें कार्बन का कंटेंट है वो थोड़ा कम होता है। ये भी हमारा चीपेस्ट है, मतलब ज़्यादा महंगा नहीं है और फैब्रिकेट करने में भी आसानी इसमें होती है। फैब्रिकेट मतलब वही कि मतलब मैन्युफैक्चरिंग के दौरान जब इसमें काम लेते हैं तो ज़्यादा प्रॉब्लम ये ना दे। उसके बाद कंटेंट ये कार्बन का, मैग्नीज, निकल, क्रोमियम, मॉलिडेनम, इन सब का मिक्सचर से बना होता है। उसके बाद ये हमारा यूज़ किसमें होता है, कंस्ट्रक्शन ऑफ पाइप्स, जो हमारे पाइप्स वगैरह बनते हैं, प्लेट्स बनती हैं, इन सब में ये हमारे यूज़ होते हैं। आपने कभी नोटिस किया हो, आपने देखे होंगे पाइप की रेलिंग लंबी लंबी बनी होती हैं, उन सब में भी हम इसका यूज़ करते हैं। फिर ये हमारा प्लांट वेसल, जो वेसल्स होते हैं बड़े बड़े जिसमें हम और काम करते हैं, उन सबको ये सपोर्ट करने का काम करता है। फिर हमारे आते हैं दूसरे, अब हम आएंगे मेटल के जो non ferrous हैं इसमें आएंगे। इसमें हमारे क्या है, एल्यूमिनियम है और लेड है, तो हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो देखा जाए जो हमारा एल्यूमिनियम है वो हमारा लार्ज नंबर ऑफ अलॉय से मिलकर बना होता है, पहली बात। दूसरी क्या है कि मोस्टली यूज होता है। जो हमारा एल्यूमिनियम है सबसे ज़्यादा आजकल मोस्टली देखा जाए बहुत यूज में, डिमांड में है। और आपने कभी नोटिस किया होगा तो जो हमारे डोर्स होते हैं ऑफिस वगैरह आपने देखे होंगे तो उनके जो बेसिकली डोर वगैरह बनते हैं वो हमारे इसी के बनते हैं। इस तरह आपने देखा होगा ये हमारे डोर होते हैं, यहाँ बीच में भी लगा होता है, ये एल्यूमिनियम होते हैं, यहाँ हमारा क्या लगा होता है, ग्लास। तो ये सब हमारे एल्यूमिनियम के बनते हैं। इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि जो हमारा एल्यूमिनियम है इसलिए हमारा होता है कोरोजन रेजिस्टेंस, मतलब इसमें हमारी जंग वगैरह नहीं लगती है, इसलिए ये हमारा सबसे ज़्यादा डिमांड में आजकल चल रहा है। जब भी कोई दरवाजे जो मतलब लॉन्ग टर्म के लिए हमको चाहिए, मतलब जो चीज़ हमारी ज़्यादा टाइम तक सही रहे। उसके बाद इसमें मैकेनिकल स्ट्रेंथ सुफिशिएंट होती है, ये नहीं कह सकते कि आयरन के बराबर हो, कास्ट आयरन के बराबर, लेकिन ठीक ठाक होती है, इतना भी कमज़ोर नहीं होता है। उसके बाद चीप होता है, ज़्यादा महंगा नहीं है, लाइट इन वेट, हल्का होता है वजन में, ये सब कारण है जिसकी वजह से ये हमारा यूज़ होता है। मैन्युफैक्चरिंग किसके लिए, कंटेनर बनाने में यूज़ करते हैं, टैंक्स बनाने में, रेल के टैंकर्स बनाने में, वेरल्स होती है और डोर वगैरह, इन सबको बनाने में ये हमारा यूज़ किया जाता है। ठीक है फ्रेंड, अब हम इसका दूसरा समझ लेते हैं, वो हमारा है लेड। तो ये हमारा जो है वो कम यूज़ किया जाता है। कम इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि ये हमारा थोड़ी टॉक्सिसिटी को प्रोड्यूस कर देता है। अब टॉक्सिसिटी से कैसे समझे कि मान लीजिए ये लेड का हमने कोई इक्विपमेंट बनाया तो उसमें हम कोई भी ऐसा अगर मटेरियल को डालेंगे तो वो हमारा उसमें टॉक्सिक थोड़ा सा मतलब खतरनाक होने का खतरा रहता है। इसलिए कभी भी इसको जो नॉन फूड प्रोडक्ट होते हैं उसी में यूज़ करते हैं, कभी भी फूड प्रोडक्ट के लिए इस इक्विपमेंट का यूज़ नहीं करते हैं। उसके बाद ये हमारा चीप होता है बस। अब हम समझते हैं अपने दूसरे हमारा यहाँ पे आ जाते हैं हम नॉन मेटल में अपने आते हैं ऑर्गेनिक नॉन मेटल की तरफ। तो ये हमारे क्या है, इसमें मेनली हमारे दो होते हैं, रबड़ और प्लास्टिक। अब रबड़ आपने देखा होगा जनरली रबड़ से हमारी टोटल कोई चीज़ नहीं बनी होती है। अगर आपने गौर किया हो तो रबड़ से टोटली कोई चीज़ नहीं बनी होती है, पर ये हमारा लाइनिंग मटेरियल की तरह यूज होता है। अब लाइनिंग मटेरियल क्या है ये मैं आपको अभी समझा देता हूँ। तो लेट कीजिए कि ये हमारे हैं स्टील के या फिर कोई भी ऐसा मतलब मटेरियल है। अब इसमें क्या है कि हमने इलेक्ट्रिसिटी पास की। अब इलेक्ट्रिसिटी पास की तो आप समझ रहे होंगे कि अगर इसको कोई टच कर लेगा तो उसको क्या लग जाएगा, करंट लग जाएगा। लेकिन अगर आपको याद हो तो रबड़ जो हमारी होती है वो हमारी होती है इंसुलेटर इलेक्ट्रिसिटी के लिए, मतलब वो हमारी इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देती है। तब क्या करते हैं, लाइनिंग प्रोडक्ट का हम यूज करते हैं, रबड़ को हम इसके चारों तरफ इस तरह से कवर कर देते हैं। ये आपको वायर दिख रहा होगा, मैंने बता दिया ये हमारा क्या है, वायर है। अब वायर हमारे क्या इलेक्ट्रिसिटी को पास करने के काम आते हैं, लेकिन अगर ये ओपन रहेंगे तो कोई भी इससे टच हो जाएगा, उसको करंट लग जाएगा। इसलिए यहाँ पे भी हम क्या करते हैं, रबड़ की इस तरह से कोटिंग कर देते हैं। अब रबड़ की इस तरह से कोटिंग हो जाती है तब क्या होता है कि कोई भी इसको टच कर सकता है तो उसको करंट नहीं लगेगा। तो इन सब चीज़ों के लिए हम क्या करते हैं, हमने रबड़ का यूज करते हैं। और रबड़ हमारी ये मटेरियल के जो भी मटेरियल हमारा बनता है, कभी-कभी क्या होता है ज़्यादा कोई गर्म हो जाता है, तो ज़्यादा गर्म होने की वजह से क्या है कि कोई टच करेगा तो उसका हाथ जल जाएगा। उस कंडीशन में भी हमारे क्या है ये रबड़ की ये चीज़ें यहाँ पे लाइनिंग मटेरियल की तरह यूज़ किया जाता है, जिससे वो हमारा पर्सन है वो सेफ रहे। तो यही हमारा मेन पर्पज यहाँ रबड़ का होता है। अब देख लेते हैं कुछ इसकी बातें। तो हमारे रबड़ जो है नेचुरल होती है, सिंथेटिक होती है। नेचुरल क्या है, ये हमारा पॉलीमर जो आपने कार्बन उसमें पढ़ा था, ऑर्गेनिक आप देख ही रहे हैं ऑर्गेनिक, तो कार्बन को हम ऐसे कर करके पॉलीमराइजेशन के द्वारा रबड़ क्रिएट करते हैं, वो रबड़ होती है। और नेचुरल में हमारी सॉफ्ट और हार्ड दोनों तरह की होती है। सॉफ्ट हमारी लाइनिंग मटेरियल की यूज़ की जाती है और हार्ड रबड़ हमारी होती है जो ग्लव्स वगैरह बनाने में यूज़ की जाती है। ग्लव्स आपने देखे होंगे ना, जब भी कोई इलेक्ट्रिसिटी का ज़्यादा भारी काम करते हैं तो हम ग्लव्स को पहन लेते हैं। अब ग्लव्स क्या करते हैं कि वो इंसुलेटर की तरह काम करते हैं, मतलब हम इन ग्लव्स को पकड़ के कोई भी हम गरम गरम चीज़ को पकड़ सकते हैं। उसके बाद हमको कोई भी काम करना हो बिजली वगैरह का, तो हम आजकल रबड़ का ग्लव्स यूज़ होते हैं, उससे क्या होती है हमारी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह हमको नहीं लगती है। इन सब का बेसिकली यूज़ होता है। और सिंथेटिक हमारी ये भी इसी तरह यूज़ की जाते हैं, ब्यूटाइल रबड़ ये सब हमारी होती है सॉल्वेंट ऑयल की तरह।
ये वाली सॉरी सिंथेटिक रबड़ जो हमारी होती है वो हमारी क्या है, रेजिस्टेंस ऑक्सीडेशन, सॉल्वेंट और इन सब के लिए रेजिस्टेंस का काम करती हैं। उसके बाद ये किसके क्या किससे मिलके बनती हैं, तो न्यूप्रीन हो गया, नाइट्राइल रबड़ हो गया, ब्यूटाइल रबड़ हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्या क्या यूज़ क्या है इसके, तो जो हमारा न्यूप्रीन है ये हमारी क्या है, इंसुलेटर मटेरियल की यूज़ करते हैं, यानी कि इलेक्ट्रिक केबल। तो जो मैंने अभी आपको बताया था कि जो हमारा वायर है इसके ऊपर हमारे ये ये वाले न्यूप्रीन रबड़ का यूज़ किया जाता है। फिर हमारे ये है, ये फ्रीज ड्राइड प्रोडक्ट के लिए यूज़ करते हैं, मतलब जिसको हमें बिल्कुल सुखाना होता है ठंडा करके उसमें हम इसको यूज़ करते हैं, क्योंकि ये हमारा वाटर को भी पास बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। ये मतलब आप ऐसे समझिए, आपने देखा होगा जब भी कोई हमारा फ्रिज ही है, रेफ्रिजरेटर है, तो उसके किनारों पे क्या हमारी रबड़ लगी होती है, तो रबड़ क्या करती है, एकदम सील पैक कर देती है। और भी कोई चीज़ हो, किसी का कैप होता है या रबड़ कॉक, सबसे अच्छा अपना जो हमारे ये इक्विपमेंट होते हैं इन पर यहाँ पे हम रबड़ कॉक का यूज़ करते हैं। तो ये सब चीज़ें हमारे इन्हीं चीज़ों से मिलकर बनी होती हैं, इनका भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है हमारे फार्मास्यूटिकल के क्षेत्र में। अब हमारी आती है दूसरी इसमें प्लास्टिक, यानी कि ये हम ऑर्गेनिक का देख रहे हैं तो ऑर्गेनिक में हमारे यहाँ आती है प्लास्टिक। अब प्लास्टिक क्या है कि ये भी हमारा मोस्ट कॉमनली यूज्ड मटेरियल है, मतलब बहुत ज़्यादा ये भी हमारा यूज़ किया जाता है। सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो हमारा प्लास्टिक का होता है वो ये होता है कि एक तो ये हल्का होता है वेट में, दूसरा क्या है वैरायटी ऑफ शेप। हम क्या करते हैं प्लास्टिक को हम थोड़ा सा पिघला के उसको जैसा हमको आकार देना हो, जिस तरह का हम इसको शेप देना चाहें, जैसे प्लास्टिक है उसको हम इस तरह भी बना सकते हैं, गोल भी बना सकते हैं, त्रिकोण भी बना सकते हैं, जैसा हमको बनाना हो वैसा हम ईजिली प्लास्टिक से बना सकते हैं, इसलिए ये इसका बहुत अच्छा प्रॉफिट होता है। फिर क्या होता है, लेकिन ये हमारा हायर टेम्परेचर में यूज़ नहीं किया जाता, मतलब प्लास्टिक के ऐसे मटेरियल में यूज़ नहीं कर सकते जिसका हाई टेम्परेचर हो। जैसे मान लीजिए हमको ड्राइंग करनी है तो ड्राइंग सुखाने का काम है, तो वहाँ हम क्या करेंगे हाई टेम्परेचर प्रोवाइड करते हैं, तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे प्लास्टिक से बनी चीज़ों का यूज़ नहीं करते हैं। ठीक है फ्रेंड, अब प्लास्टिक हमारी दो तरह की होती है, आपको पता हो, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग। थर्मोप्लास्टिक क्या है, ये हमारी सॉफ्ट, मतलब एक तरह से कहा जाए तो ये हमारी कमजोर वाली प्लास्टिक होती है जो जनरली हम यूज करते हैं, लेकिन जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होती है ये हमारी बहुत मजबूत होती है और ये हीट को भी सहन कर सकती है। एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूँ, जैसे तो आप ये देखिए, ये हमारी क्या है, सिंपल एक प्लास्टिक है, दिख रही है आपको, ये हमारे कलर का वो है पैकेट, तो ये हमारी सिंपल प्लास्टिक है। और जो हमारी थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होती है, ये आपने देखा होगा आपके घर पे कुकर वगैरह होते हैं, कुकर होता है, फ्राई पैन होता है, तो उसके किनारों पे हमारी ये एक मतलब प्लास्टिक की तरह लगी होती है, तो वही हमारी होती है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। ये हमारा फ्राई पैन है गरम गरम, तो यहाँ पे हमारी इस जगह पे पकड़ने के लिए यहाँ पे जो प्लास्टिक लगी होती है ये हमारी होती है थर्मोसेटिंग, और ये इतनी मजबूत होती है, मतलब ये ज़्यादा हीट पे खराब नहीं होती है, इसीलिए ये हमारी यहाँ पे यूज़ की जाती है। तो ये हमारी सिंपल है। यूजेस क्या है, क्या कहाँ यूज होता है, तो ये हमारे पाइप्स वगैरह बनाने में यूज होते हैं। प्लास्टिक के पाइप्स आपने देखे होंगे ना, बोरिंग वगैरह करते टाइम डालते हैं प्लास्टिक। अब ये डाले क्यों जाते हैं, यूज क्यों किए जाते हैं, प्लास्टिक के मजबूत इतने ज़्यादा नहीं होते लोहे की तरह, लेकिन सबसे अच्छा प्रॉफिट इसका ये होता है कि इसमें जंग नहीं लगती है, कॉरोजन नहीं लगता इसमें।
अब अगर हम पहले की बात करें, बहुत पहले, तो उस टाइम पे मतलब मोस्टली जो हमारा है वो हमारा यही यूज़ किया जाता है लोहे वगैरह के, लेकिन अब पाइप्स प्लास्टिक के यूज़ किए जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो मजबूती हम उसको दे देते हैं, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक यूज़ करते हैं, मजबूत हो गए, लेकिन क्या है उसमें कोरोजन नहीं होता, जंग नहीं लगती, इस वजह से हमारे मोस्टली प्लास्टिक यूज़ की जाती है। उसके बाद inorganic साल्ट वगैरह, वीक एसिड, ये इसलिए यूज़ किए जाते हैं क्योंकि प्लास्टिक हमारी क्या रिएक्ट नहीं करेगी, वो एकदम वैसी हो जाएगी फिक्स, गलेगी नहीं, कुछ भी ज़्यादा उसमें होता नहीं है। उसके बाद वो ज़्यादा टाइम तक रहती है। उसके बाद इंसुलेटिंग मटेरियल होती है। सबसे अच्छी बात ये होती है कि उसमें मतलब हम जो इलेक्ट्रिसिटी वगैरह पास करते हैं वो उससे पास नहीं होती है। सबसे अच्छा इसका प्रॉफिट ये है। और ये मैंने आपको बता ही दिया कि plastic do not corrode in air और वाटर, मतलब इसमें हमारी जंग नहीं लगती है। अब हम अपने समझ लेते हैं inorganic non metal के बारे में, ये हमारे क्या कहते हैं। तो जो हमारे ग्लास, इसमें हमारे कुछ टाइप्स आते हैं, तो यहाँ पे हमने क्या क्या देखे थे, inorganic non metal में हमारे आते हैं ग्लास और ग्लास एंड स्टील। तो ग्लास तो सभी लोगों को पता ही है, कांच, तो कांच का भी बहुत ज़्यादा यूज होता है हमारी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से लेके रियल लाइफ में कांच का, गिलास का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अब गिलास कंटेनर डेली लाइफ में भी बहुत ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। बनते किससे हैं? हमारी प्योर सिलिका से, फिर सोडा है तो हमारा सोडियम कार्बोनेट हो गया, फिर लाइम स्टोन हमारा कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, और ये क्यूलेट डाला जाता है ब्रोकन ग्लास। तो इन सब चीज़ों से मिलके हमारा एक गिलास तैयार होता है। और गिलास को अगर बोला जाए, एक्चुअल में जब हमने फिजिकल फार्मास्यूटिक्स में देखा था एक कंसेप्ट, उसमें कहा जाए तो गिलास हमारा सॉलिड स्टेट में होता है, तो इसको सुपर कूल्ड लिक्विड भी बोला जाता है। मतलब लिक्विड को जमा के इतना ठंडा कर देते हैं, इतना ठंडा कर देते हैं कि वो एक तरह से गिलास की फॉर्म में आ जाता है। उसके बाद फायदे क्या हैं इसके कि ये अट्रैक्टिव होता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है, इनर्ट होता है, मतलब ये रिएक्ट नहीं करता किसी के साथ। फिर चीप होता है, ज़्यादा भी मतलब एक्सपेंसिव नहीं होता है। यूजेस क्या है, तो हमारे फार्मास्यूटिकल्स में ये इसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। लैब वगैरह में ग्लास वेयर आपने देखे होंगे, कॉनिकल फ्लास्क हो गया, बीकर हो गया, ये सब चीज़ हमारे इसी के बने होते हैं। और कहीं कहीं क्या होता है कि ये हमारा उसमें भी यूज़ होता है, बड़े बड़े इंडस्ट्री वगैरह में भी यूज़ होता है। नुकसान क्या है इसका, एक ये देख लेते हैं कि इसका मतलब फ्रेजाइल नेचर होता है, इसलिए ये हमारा टूटने का इसका बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। तो एक्चुअल में देखा जाए तो कुछ भी फ्रेंड्स अलग नहीं है, सारी बातें वही हैं जो हम पहले से जानते हैं कि गिलास हमारा देखने में अच्छा लगता है, ज़्यादा महंगा नहीं होता, इनर्ट होता है। उसके बाद डिसएडवांटेज क्या है कि टूटने का डर रहता है, कहते हैं ना गिलास के मतलब जल्दी टूट जाती चीज़ें। फिर एक हमारा इसमें आता है लास्ट है ग्लास एंड स्टील, तो ये हमारा inorganic कंडीशन फ्यूजन से बना होता है, ये ठंडा करके मतलब और ठंडा होता है थोड़ा, और ये हमारा कहाँ यूज होता है, हैवी वेसल्स जब वगैरह बनते हैं कुछ, और ये हमारा ऑल एसिड जो भी जितने भी हमारे एसिड वगैरह होते हैं उसके लिए रेजिस्टेंस का बहुत बढ़िया काम करता है। फिर ट्रांसपेरेंट जो हमारे पाइप्स वगैरह बनते हैं उन पाइप्स में हम इसका यूज करते हैं, ग्लास एंड स्टील जो होती है ट्रांसपेरेंट पाइप्स होते हैं जो। तो ये हमारा सिंपल था। अब हमारा एक लास्ट टॉपिक है आज का, उसको हम देख लेते हैं शॉर्ट में जल्दी से, basics of material handling system, और हमारा ये Pharmaceutical Engineering जो है वो कंप्लीट हो जाएगा।
अब ये है क्या चीज़, इसको हम जनरली समझ लेते हैं। तो हमने अब तक मटेरियल के बारे में पढ़ लिया सारा, क्या होता है कैसे होता है, उसके बाद कौन कौन से मटेरियल हमने ये देख लिए, कौन कौन से यूज़ होते हैं कैसे होते हैं। अब इन मटेरियल को हम रखेंगे कैसे, यूज़ कैसे करेंगे, किन किन बातों का हमको इसमें ध्यान रखना होगा, इन सब चीज़ों को भी जानना जरूरी होता है जब भी हम कोई काम करते हैं। अब देख लेते हैं क्या एक्चुअल में ये मटेरियल हैंडलिंग। तो जब भी हम कोई काम करते हैं, जैसे मूवमेंट करना, प्रोटेक्शन करना, उसको स्टोर करना और मटेरियल को कंट्रोल करना मैन्युफैक्चरिंग के दौरान, उसको स्टोरेज करने के दौरान, डिस्ट्रीब्यूशन के दौरान, डिस्पोजल के दौरान। मतलब इसका सिंपल ये है कि जब भी हम कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसकी हमको मूवमेंट थोड़ी बहुत इधर उधर खिसकाना पड़ता है, फिर उसको हमें प्रोटेक्ट भी करना है बाहर की चीज़ों से, टूटना नहीं चाहिए, बचना चाहिए, कॉरोजन नहीं होना चाहिए, इन सब बातों का हम ध्यान रखते हैं। तो उन सब चीज़ों के लिए हमें यहाँ ध्यान रखा जाता है। कंट्रोल मटेरियल कैसा हो, कब कब दौरान जब हम बनाते हैं उसको तब, फिर हम उसको स्टोर करके रखेंगे तब, हमको कोई भी मटेरियल जब बना देते हैं उसके बाद हमको इसको स्टोरेज कंडीशन भी ध्यान से रखनी पड़ती है। जैसे आप एग्जाम्पल समझिए फ्रेंड्स, आपने अपने नोट्स बना लिए बहुत अच्छे से, लेकिन आपने उनकी केयर नहीं की, आपने ऐसे ही रख दिए घर में, मान लो चूहे काट गए, तब किसका लॉस है, आपका लॉस है ना। तो हमको उसको बनाने के दौरान जब ना जब हम उसको बना रहे हैं तब उसकी केयर करनी है, उसके बाद बन जाए मतलब फ्यूचर कंप्लीट हो जाए उसके बाद भी हमको उसकी केयर करनी पड़ती है। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि ड्यूरिंग मैन्युफैक्चर और स्टोरेज भी, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन, जब अगर मान लो किसी ने आपसे मांगे हैं तब भी हम उसका ध्यान रखेंगे कि भाई ऐसे ही वापस चाहिए, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं सही से अच्छे चाहिए, मतलब उसको भी आपने कह दिया कि केयर करो। फिर कम से कम डिस्पोजल, मतलब जब फेंकते सब चीज़ों के दौरान आपको उसका अच्छे से ध्यान रखना है, केयर करनी है। और यही हमारा आता है मटेरियल हैंडलिंग के दौरान, जब भी कोई हैंडलिंग सिस्टम होता है उसके दौरान। अब क्या क्या बातें हैं इसमें हम ये देख लेते हैं कि different type of handling instrument use किए जाते हैं डिफरेंट मटेरियल के लिए। इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, तो कहते हैं कि बेटर वर्किंग कंडीशन, अगर हम इस पे ध्यान देंगे तो हमें अच्छी वर्किंग कंडीशन मिलेगी, फिर स्टोरेज कंडीशन बेस्ट होगी, फिर रिड्यूसिंग मैन्युफैक्चरिंग साइकिल टाइम। अब क्या है कि अगर आपने ध्यान दिया, हैंडलिंग अच्छे से की, तो आपको बार बार कोई प्रोडक्ट, एक ही प्रोडक्ट को बार बार नहीं बनाना पड़ेगा। कहते हैं जैसे आप कुछ बना रहे हैं, आप मान लीजिए एवापोरेटर पेन बना रहे हैं, लेकिन आपने अच्छे से हैंडल नहीं की ड्यूरिंग मैन्युफैक्चर या स्टोरेज में आपने खराब कर दिया, तो आपको फिर इसको दोबारा बनाना पड़ेगा। तो आपने क्या किया, एक साइकिल मतलब इसको बना के दोबारा आपने बनाया, ये इसमें क्या आपका टाइम ज़्यादा गया, लॉस गया, रुपए ज़्यादा गए, इतनी सारी चीज़ें हुई ना। इन सबको रिड्यूस करने के लिए हमको ये हैंडलिंग बहुत अच्छे से करनी पड़ती है। और देख लेते हैं कुछ बातें क्या है हमारी, तो क्या है कि to lower unit material handling cost, तो कॉस्ट को थोड़ा कम करने के लिए अगर आप इतना ध्यान देंगे तभी ठीक होगा, अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो कोई भी आपके रुपए ज़्यादा लग जाएंगे। उसके बाद क्या है कि concern with scheduling of production control, जितना हम प्रोड्यूस करना है इन सब चीज़ों को हमें कंट्रोल में उसमें रखना पड़ता है जिससे वो हमारी ख़राब ना हो जाए। प्रिंसिपल क्या है, क्या क्या कहते हैं, कैसे कैसे हम रख सकते हैं, तो हमको ये ध्यान रखना है कि कोई भी जो हम मटेरियल बनाते हैं उसको जितना कम से कम हम उसको मूव कराएं, ये हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है।
कि उस प्रोडक्ट की मूवमेंट कितनी हो रही है। ऐसा ना हो कि दिन रात वो ऐसे घूम ही फिर रहा है, घूम फिर रहा है, तो उसमें खराब होने का ज़्यादा खतरा होता है। फिर क्या है, रीहैंडलिंग, हमको अगर इसको हैंडल करना है उसकी रीहैंडलिंग, इन सब चीज़ों पे भी हमको उसको ध्यान रखे कि दोबारा मतलब ना करनी पड़े। कहते वही मैंने जैसे आपको यहाँ एग्जाम्पल बताया, ये हमने बना के इसको हमने अच्छे से रख दिया, अगर आपने कोई इसमें मिस्टेक कर दी तो आपको वो फिर से करना पड़ेगा वो काम। तो इन चीज़ों को आपको यहाँ ध्यान में रखना है। फिर design of material handling equipment should be such, मतलब ऐसी हमको बनानी है कि वो उसकी इफेक्टिवनेस बरकरार रहे, मतलब बची रहे। जैसे आपने कोई ये बनाया आपने एवापोरेटिव पेन, तो उसको आपको ऐसे अच्छे से रखना है कि ये जितना मतलब जितना काम का है, जितना इफेक्टिव है उतना ही इफेक्टिव रहे, मतलब उतना ही अच्छा रहे। ऐसा ना हो कि रखे रखे खराब हो गई कोई चीज़। कहते हैं ना बहुत दिनों से बंद पड़ी थी, रखी थी, तो वो खराब हो गई, साइकिल खराब हो गई। तो इन सब चीज़ों को आपको यहाँ ध्यान में रखना है कि कोई रखे रखे खराब ना हो ज़्यादा जल्दी। फिर पीरियडिकली रिपेयरिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको हर छः महीने या एक साल में आपको दोबारा या और कम टाइम में आप उसको दोबारा एक दो बार चेक करते रहें। अगर उसको कुछ खराबी है तो उसको आप ठीक करा दें, फिर से आप मेंटेनेंस करते रहें, रिपेयरिंग करते रहें। ये बहुत ज़रूरी है कि कोई चीज़ आपकी ख़राब ना रहे। तो इन सब चीज़ों के लिए हमारा ये होता है। मटेरियल हमारे कौन से, कुछ मैनुअल यूज़ होते हैं, कुछ सेमी ऑटोमेटिक, कुछ ऑटोमेटिक, इन सब चीज़ों में हमारे मटेरियल भी यूज़ किए जाते हैं। इसको हमें ज़्यादा डीपली नहीं जाना है। अब कन्वेइंग क्या होती है कि ये हमारी एक प्रोसेस होती है किसी मटेरियल को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करने के लिए, कुछ हमारे इसके लिए कन्वेयरों का भी यूज़ होता है। तो ये सब चीज़ें हमारी हैं जनरली जो हमारी हैंडलिंग में यूज़ होती हैं। I hope आप लोगों को सारा कुछ समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई भी फिर भी डाउट्स है तो आप कमेंट करके हमको पूछ सकते हैं। बाकी सारा हमारा कंप्लीट हो गया है, नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे या आप वेबसाइट पे सारा कुछ मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, बहुत ही जल्द इसकी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को Cover करेंगे। तब तक के लिए thank you friends, take care, bye bye.